हेलो दोस्तों, मैं स्टोरी टेलर धीरेन्द्र DUBEY फिर हाजिर हूँ एक नई कहानी के साथ। कहानियाँ जो जीवन के अनुभवों पर आधारित हैं और किसी ने झेली हैं, किसी ने सहा है, किसी ने गढ़ा है और आज ऐसी ही एक कहानी सच्चा प्यार जो मेरी स्वयं की रचना है, मैं आप सबके सामने रखना चाहता हूँ। कहानी कुछ इस प्रकार है। सुनीमपुर गाँव में एक ही होनहार लड़का रतन था। पूरा गाँव उसकी प्रशंसा करते न थकता। जैसी ही विद्या, वैसी ही बुद्धि और इस पर उसकी व्यवहार कुशलता। न चाहने वाले के मन में भी वह अपनी जगह बना ही लेता था। रतन अपने चाचा चाची के पास पिछले दस वर्षों से रह रहा था। दस वर्ष पहले गाँव में आई एक भयंकर बाढ़ ने रतन के माँ बाप को उससे छीन लिया था। अब चाचा चाची ही रतन का सहारा थे। चाचा चाची उसकी सभी ज़रूरतों को अवश्य पूरा करते थे, परंतु रतन के लिए उनके मन में हार्दिक स्नेह का अभाव था। रतन भी इन, इस कमी को महसूस करता था, परंतु क्या कर सकता था? कोई और दूसरा सहारा तो न था। स्नेह जबरन वसूली की वस्तु तो है नहीं। पूरे गाँव में रतन के प्रशंसकों और चाहने वालों की कमी न थी, लेकिन लेकिन अगर उसे कोई समझ पाता तो वह थी रूप नारायण चौबे की लड़की पायल। पायल एक बेहद खूबसूरत, गंभीर और गुणी लड़की थी। रूपनारायण चौबे को अपनी लड़की पर कई लड़कों से भी, लड़कों के बाप से भी ज़्यादा गर्व था। पायल की समझदारी और चतुराई की चर्चा भी गाँव की औरतों में खूब चलती थी। पायल हमेशा अपनी कक्षा में अव्वल आती, बारहवीं की छात्रा थी वह। बीए प्रथम वर्ष में पढ़ रहा रतन और पायल के बीच में मेल का कारण भी उन दोनों की पढ़ाई ही थी। पायल जब भी पढ़ाई में उलझती तो सीनियर होने के नाते रतन को मदद के लिए बुला लेती थी। इस मेल मिलाप में न जाने कब उन दोनों में, दोनों को एक दूसरे के करीब लाकर खड़ा कर दिया। दोनों ने एक दूसरे की अच्छाइयाँ, दोनों को एक दूसरे की अच्छाइयाँ भाने लगे। दोनों में प्यार हो गया। रतन को बरसों बाद सच्चे प्यार की अनुभूति हो रही थी। माँ बाप के बाद यह प्यार का सच्चा अनुभव उसको पायल के पास ही हुआ।
प्यार का रूप बदल गया था, परंतु पवित्रता वही थी। रतन धन्य हो गया। वह इस प्यार को अपने दिल में कैद कर लेना चाहता था। यही कारण था कि रतन आत्मनिर्भर होना चाहता था। जब पायल से उसने इस बात का ज़िक्र किया तो वह भी रतन के विचारों से सहमत हो गई। दोनों ने मिलकर फैसला किया कि रतन शहर जाकर कमाएगा। रतन ने पायल के पिता से थोड़ी आर्थिक मदद मांगी, जो तुरंत मंजूर हो गई। रतन ने अपने चाचा चाची से भी मंजूरी ले ली। अब कोई रुकावट न थी। रतन ने अपनी पढ़ाई पर पूर्ण विराम लगाकर परिस्थितियों से समझौता कर लिया। वह दिन भी आ गया जब रतन एक छोटे से बैग में अपनी दुनिया कैद करके समेट कर अपने गाँव से, अपनों से सैकड़ों मील दूर शहर को चल पड़ा। चाचा चाची से विदाई लेकर वह सीधे रूपनारायण चौबे के घर पहुँचा। चौबे जी ने वादे के मुताबिक उसे अर्थ पकड़ाया। रतन चौबे और चौबाइन को प्रणाम कर चलने लगा। तभी चौबाइन ने पायल से कहा कि जा, पक्की सड़क तक छोड़ा। पायल भी रतन से अकेले में मिलना चाहती थी, पर वह कह न पा रही थी, लेकिन अब तो कोई बंदिश नहीं, चौबाई ने स्वयं इजाज़त दी थी। पायल को चप्पल भी पहनने का होश न रहा और नंगे पैरों ही वह रतन के साथ चल पड़ी। खेतों से होते हुए दोनों कच्ची सड़क पर आ गए। मन ही मन रतन सोच रहा था कि पायल को चुराकर शहर लेता चले। शायद पायल को भी कोई आपत्ति ना होती, लेकिन यह संभव नहीं था। दोनों एक दूसरे को समझाते बुझाते कच्ची और पक्की सड़क के मिलन स्थल तक पहुँच गए, जहाँ से उन दोनों को बिछुड़न, बिछुड़ना था। आम के वृक्ष के नीचे दोनों एक दूसरे से विदा लेने की मुद्रा में खड़े होते हैं। दोनों की आँखें छलकने के लिए एकांत का इंतज़ार कर रही थीं। तभी रुआंधेश्वर में रतन ने पायल से कहा, पायल, तुम्हारी बहुत याद आएगी। उस वक्त पायल ने जो उत्तर दिया, वह उसे कभी नहीं भूलेगा। पायल ने कहा, जब भी तुम्हें मेरी याद आए तो सिर्फ़ इतना सोच लेना कि जिस ज़मीन पर तुम खड़े हो, तुम्हारी पायल भी उसी ज़मीन पर है। इसलिए तुम्हारा पायल, इसलिए तुम्हारी पायल तुमसे दूर नहीं बल्कि नज़दीक है। पायल ने सबसे छुपाकर उसके लिए एक रुमाल बनाया था, जिसके एक कोने पे रतन और दूसरी तरफ़ पायल नाम अंग्रेज़ी अक्षरों में कड़ा था। पायल से रुमाल पाकर रतन बहुत खुश हुआ।
मानो उसे कुछ कीमती सा मिल गया हो। लेकिन उसे इस बात का दुख था कि वह पायल को कुछ न दे सका। यह कसक मन में जब्त किए वह पायल से विदा लेता है और आगे बढ़ जाता है। शहर पहुंचकर रतन को अनेक दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तब जाकर उसे एक सेठ के यहाँ नौकरी नसीब होती है। अपने मेहनत, बुद्धि और ईमानदारी के बल पर वह जल्द सेठ का मन जीत लेता है। लेकिन सेठ की नौकरी में वह इस कदर उलझा कि पायल के सिवा उसे कुछ भी ख्याल न रहा। मनी ऑर्डर करके उसने पायल के पिता के अर्थ भी लौटा दिए थे। समय बीतता गया, दो वर्ष यूँ कट गए जैसे किसी किताब के पन्ने बिना पढ़े पलट दिए गए हों। अब वह पायल का दीदार चाहता था। सो सेठ से छुट्टी मांगी, छुट्टी मंजूर हो गई। गाँव रवाना होने से पहले उसने पायल के लिए खूबसूरत सा पायजेब बनवाया। पायल के लिए पायजेब, इससे खूबसूरत तोहफा और क्या हो सकता था। चांदी की पायजेब बैग में और पायल से मिलने की इच्छा अपने दिल में सजोए रतन गाँव पहुँच गया। वह बहुत खुश था। गाँव पहुंचकर वह सीधे चौबे जी के घर पहुँचता है। अब उसे भय न था, वह आत्मनिर्भर हो चुका था। उसके त्याग और तपस्या का फल अब प्राप्त होगा। चौबे चौबाइन उसे देखकर बहुत खुश हुए। चौबाइन ने उसे प्रेम पूर्वक बैठाया और रस घोल कर पिलाया। सब कुछ ठीक था, किंतु रतन की आँखें अपने पायल को देखने के लिए व्याकुल थीं। वह अपने पर काबू रखे हुए था। तभी चौबाइन ने कहा, बेटा हफ्ता भर पहले आए होते तो तुम भी पायल को ससुराल जाते देख लेते। इतना सुनना था कि रतन पर बिजली सी टूट पड़ी, जमीन रुक गया, आसमान चक्कर खाने लगा। चौबाइन आगे कहती गई, बड़ा ही नेक लड़का है, यहीं शहर में डॉक्टरी करता है। दोनों की जोड़ी नारायण लक्ष्मी की जोड़ी है। पायल भी बहुत खुश है बेटा। रतन केवल सुन रहा था। उसकी सारी अन्य ज्ञानेंद्रियों की शक्ति क्षीण हो चुकी थी। अब उसने सुना नहीं, अब उससे सुना नहीं जा रहा था। वह तुरंत वहाँ से उठा और प्रणाम करके चल दिया। चौबे चौबाइन भी उसकी इस हरकत से हैरान थे, पर इसका रहस्य उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि रतन का यह व्यवहार, रतन ऐसा व्यवहार क्यों कर रहा है। रतन चलकर उस स्थान पर पहुँचता है जहाँ उसने पायल से अंतिम विदाई ली थी। अपना सब कुछ लुटाकर रतन वापस शहर लौट जाता है।
पायल ने फैसला किया था कि रतन उसे उतना सुख नहीं दे सकेगा जितना कि वह डॉक्टर साहब से शादी करके पाएगी। पायल ने ऐसा फैसला क्यों किया, यह वह ही जानती थी, लेकिन इतना तय था कि पायल ने सच्चे प्यार को ठोकर मारी थी, बेवफाई की थी। आज भी रतन की आँखें उस रुमाल और पायजेब को देखकर भर आती हैं। वह अब भी पायल से उतना ही प्यार करता है। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।